नमस्कार दोस्तों, हजारों साल पहले इंडिया में लोगों को चावल खिलाकर ये पता लगाया जाता था कि कोई इंसान सच बोल रहा है या झूठ। जो व्यक्ति इन चावलों को खाकर आसानी से थूक देता था मतलब कि वो सच बोल रहा है, लेकिन जो व्यक्ति आसानी से इन चावलों को थूक नहीं पाता था मतलब कि वो झूठ बोल रहा है। सुनने में काफी फनी सा लगता है, लेकिन इसके पीछे अजम्पशन ये था कि जो व्यक्ति झूठ बोल रहा है उसका गला सूख जाता है। लेकिन दोस्तों रियलिटी में यहाँ उन चावलों का कोई खास रोल नहीं था सच और झूठ का पता लगाने में, बल्कि यहाँ उस झूठ बोलने वाले व्यक्ति का गला सूखने और उसकी बॉडी कैसे रिएक्ट कर रही है उससे पता चलता है कि यहाँ सच बोला जा रहा है या झूठ। लेकिन दोस्तों 2022 की इस सदी में इंसान इतना चालाक और शातिर हो गया कि उसे एक बोरी पर चावल खिलाने पर भी यह पता नहीं लगाया जा सकता कि यहाँ सच बोला जा रहा है या झूठ। तो इसीलिए नाइनटीन्थ सेंचुरी में एक इटालियन क्रिमिनोलॉजिस्ट सिसेरो लेम्ब्रोसो ने ब्लड प्रेशर को मापकर सच और झूठ का पता लगाने वाली एक मशीन बनाई। दोस्तों 1914 में अमेरिकन फिजियोलॉजिस्ट विलियम मास्टोन ने एक कुछ ऐसा ही डिवाइस बनाया जिसका यूज बाद में वर्ल्ड वॉर फर्स्ट और वर्ल्ड वॉर सेकंड में किया गया प्रिजनर्स पर। दोस्तों 1921 में जॉन अगस्टस ने ब्लड प्रेशर और सांसों को रिकॉर्ड करने वाला एक डिवाइस बनाया जिसे बाद में पहली बार पुलिस स्टेशन पर यूज किया गया क्रिमिनल्स पर। और जॉन अगस्टस के इसी डिवाइस को डेवलप कर बाद में यूएसए की इंटेलिजेंस एफबीआई ने इसका यूज। तो दोस्तों आखिर में सच और झूठ का पता लगाने वाली ये मशीन होती क्या है और कैसे ये सच और झूठ का पता लगाती है, आइए जानते हैं। दोस्तों इस मशीन को polygraphy machine और इसके द्वारा किए जाने वाले टेस्ट को पॉलीग्राफी टेस्ट कहा जाता है, जिसे आमतौर पर हम lie detector test कहते हैं। दोस्तों यहाँ पॉली का मतलब होता है सिग्नल्स, जहाँ मशीन बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स के सिग्नल्स को डिटेक्ट करती है। इन सिग्नल्स में mainly blood pressure, pulse rate, respiration और स्किन कंडक्टिविटी जैसे सिग्नल्स होते हैं, जिसमें आए बदलावों को मापा जाता है। दोस्तों असल में ये मशीन सच और झूठ का नहीं, बल्कि सवाल जवाब के दौरान उसकी व्यक्ति की बॉडी में आए बदलावों को पता लगाती है और इन्हीं बदलावों के आधार पर एक ग्राफ ड्रॉ किया जाता है। दोस्तों इस ग्राफ को किसी डॉक्टर या साइकोलॉजिस्ट द्वारा पढ़ा जाता है। पॉलीग्राफी या lie detector test में मेनली ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इस टेक्निक को सीक्यूटी यानी कि कंट्रोल क्वेश्चन टेक्निक कहा जाता है, जिसके आंसर भी हाँ या ना यानी कि यस और नो में। दोस्तों अब बात करें इसकी ऑथेंटिसिटी यानी कि कितनी अच्छे तरीके से ये काम करती है, तो इस पर कई सवाल उठे हैं कि क्या polygraphy machine या जो lie detector test है वो सच में कारगर है या नहीं, क्योंकि उस मशीन के साथ यहाँ डॉक्टर और एक साइकोलॉजिस्ट की भी अहम भूमिका होती है, जिससे गलती होने के चांसेस कई गुना बढ़ जाते हैं। इसके अलावा आज मार्केट में ऐसी कई दवाइयाँ और ड्रग्स अवेलेबल है, जो कि इस मशीन और lie detector test को चकमा दे सकती है। दोस्तों, अगर हम बात करें भारत में इसके यूज़ की तो 2008 में एक इंडियन कोर्ट ने brain electrical oscillation signature profiling test को एविडेंस के रूप में पहली बार यूज़ किया, जहाँ एक महिला पर अपने मंगेतर को मारने का आरोप था। और यह भारत में पहली बार था जब एक polygraph का यूज़ कोर्ट में एविडेंस के रूप में किया गया। मई 2010 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ़ इंडिया ने नार्को एनालिसिस और ब्रेन मैपिंग और polygraph टेस्ट को इनलीगल और कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट बताया और इसका यूज़ न करने के आदेश दिए। दोस्तों, सच और झूठ बोलना इंसान की आदत और परिस्थितियों पर निर्भर करता है। कई बार लोग स्वयं की गलतियों को छुपाने के लिए झूठ बोलते हैं और जिसे वैज्ञानिकों ने सेल्फ सर्विंग ह्यूमन टेंडेंसी का। दोस्तों, आज झूठ बोलने की आदत हम इंसानों में इतनी गहरी बैठ गई है कि हम सोशल मीडिया, न्यूज़, यहाँ तक कि अपने बच्चों माता पिता और जीवन साथी से भी कहीं ना कहीं झूठ बोलते रहते हैं। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। इसी के साथ खत्म करते हैं वीडियो को। धन्यवाद।